गूड बॉर्मी कीत मार रास लिला नो प्रसंग वणी लेवाज मतलब ये जो उर्मी कीत है उसमें रास लिला का प्रसंग लिया गया है बाड़ोपने गाउग में इव आ काबी है बच्चो को गाने में इंट्रेस आए एस आई ये काबी है कोयम है आमा प्राश धार ते मत सब्द नोन पात्रा छे अल्लक दल्लक जांचर जल्लक रढ़ियाड जम्नानो मल्लक अल्लक दल्लक जांचर जल्लक मतलब जांचर पैर में जो पायल पहनते हैं वो जैसे चलक रही है रड़ियाड जम्नानो मल्लक रड़ियाड मतलब सुंदर और जम्ना मतलब नदी का नाम है और मलक मतलब प्रदेश रड़ियाड मतलब सुंदर जम्ना का प्रदेश है एती मतलब उससे भी ज्यादा सुन्दर राधागोर्ड है उसका मूख जलक रहा है आप में मतलब आकाश के अंदर पूरम का चांद उगा हुआ है और रास जग्यों से छम्मक छम्मक मतलब के रास चल रहा है कोपी भेडो कान गुशियों से दोलक वागे धंबक धंबक कोपीयों के साथ में कान भी अंदर गुशा हुआ है रास के अंदर और धोलक भी बज़रा है धंबक धंबक राधी कानों हार पूटे से मोती चल के चलक चलक इसी दोरान रादी का है रादा है उसका हार तूट जाता है एक एक मोती मीचे गीर जाता है और वह चमक रहा है बढ़ा जड़े अपन एक खुटे से रुए रादी का छल्लक छल्ल didnt z beenして thatís Weak लिकिन एक कम पढ़ रहा है इसलिए राती का हे वो रही है के लिःद्ली होय तो आल ने का나 मूति मारू चल्लक चल्लक मतलब कानाजी आपने मैं मैं लिया है तो मेरे को हापिस दे दो ना जो चमकत हुआ मूति है वो मेरे को मैं वा पी दे दो तारा चरीतर छे क्या जाना जाने आखो मलक मलक तारा चरीतर मतलब चरीतर तेरेको कौन नहीं पेचानता है का छुपे हुए तेरा चरीतर पूरा मलक मतलब पूरा प्रदेश तुमारेको जानता है कान ने त्या थी दोट मुकी छे रीस चली गोपी जन वलक कान वहां से भाग गए हैं रिश चड़ी मतलब रुट गए हैं गोपी जनवल्लक मतलब गोपीयों के प्रिय कृष्णा कदम चाई खुब जुकी से बंसी छेड़े अलल्क जल्लक कदम की चाई कदम एक पेड़का नाम है वो जुप गई हैं बंसी छेड़े अलग जलग और वहाँ पर बंसी बजा रहे हैं बासुरी बजा रहे हैं राधा दोड़े चीत अधीरी रास रजों से अलग दलग राधा जहां पर बासुरी के आवाज आती है एकचीथ से धीरे पंद के साथ में वहां पर दोड़ी जाती है जहाँ पर राष खेल रहा है शूर वणायए धीरे धीरे उसकी और खीचा जा रहा है मतलब ज्ञाजर पेल की पायर जैसे चमक रहा है और जैसे रडेयर मतलब सुंदर जमना का प्रदेश है मतलब उससे भी ज़्यादा रादा गोरी का सुंदर मुख है जो चमक रहा है यहां पर राधागोरी और स्री कृष्ण की बात की गई है राधागोरी जो है उनका एक मुतिक हो जाता है और वह मिलता नहीं है राज केलने के टाइम पे उनकी मुतियों की जो माला होती हो तूट जाती है और सभी मुति भी खर जाते हैं तब वो श्री कृष्ण भगवान को बोलती है कि आपने मेरा मुति लिया हो तो मेरे को दे दो तो श्री कृष्ण भगवान को श्री कृष्ण भगवानी सुनकर रूठ जाते हैं और कदम के पेड़ पे जाके वहाँ पर जाके बासूरी बजाते हैं और राध्या भी वहाँ पर दोड़कर चली जाती है चल अब हम सब्द सम्झूती पड़ेंगे जांजार एकले के पगवेरवानों एक घर्रेनों मिन्स केना रड्याडों मतलब आख ठरते वो सुन्दर मन मोहब जमना मतलब की यमुना नदी मुलक मतलब मुलक प्रदेश जड़के मतलब चमके जल्लक मतलब जड़क जड़क जड रहे होट चैंड शरसरी ते खेलाई रहे होट छैंड धोलक एटलिके डोल आलने एटलिके आपने कान में लुड़क छरीत्र मतलब चरीत्र गोपी जनवल्लप मतलब गोपी ना बहला स्रीकृष्ण पगवान कदम तो एक वुख्ष्णूनू नाम मतलब एक पेढ का नाम है कतम का पेल बंसरी मतलब वहा सरी अलप जलनलप अलफ जडप दूर थी आत्षार्य शम्राइज देरेत त त मतलब दिले दिरे जीश्क आवाज आये एसा है रुड़ प्रग ईुहतनाव मतलब दील खेचाव सब्सकुर 154 की तरह